Hello students, welcome to the Gyan Ganga Academy's interactive classes.
Hello everyone. Today we will work in English and students this is your English reading book Milestone Primer. बच्चों आज हम इंग्लिश में वर्क करेंगे और ये आपकी इंग्लिश की रीडिंग बुक है माइलस्टोन प्राइमर। तो चलिए शुरू करते हैं। And now we are on page number thirty five और अब हम आपकी इंग्लिश रीडिंग बुक के पेज नंबर थर्टी फाइव पर हैं। तो सभी बच्चे अपने बुक का पेज नंबर थर्टी फाइव निकालेंगे। And our today's topic is locating position. आज का जो हमारा टॉपिक है वो है locating position. L O C A T I N G, L O lo, C A K T I N G ting, locating, locating, P O S I T I O N position, position. Locating position को क्या बोलते हैं, इसका मतलब क्या होता है? लोकेटिंग मतलब होता है ढूंढना या फिर खोजना, ठीक है ना। और पोजीशन का मतलब होता है जगह। तो ऐसी जगह को ढूंढना, ठीक है, जैसे कि अभी यहाँ पे आपको पिक्चर में दिखाया हुआ है, है ना, कि ये जो घड़ी है ये कहाँ रखी है, टेबल के ऊपर रखी है, है ना। तो हमें उसकी जगह को ढूंढना है कि कौन सी चीज किस जगह पर है और उसको क्या बोला जाता है उस जगह को, ठीक है ना। तो लोकेटिंग पोजीशन के जो वर्ड होते हैं उनको हम प्लेस वर्ड्स भी कहते हैं। प्लेस वर्ड्स मतलब कि जो किसी भी चीज की या कोई भी सामान की या कोई भी ऑब्जेक्ट की जगह को बताता है, या फिर किसी भी पर्सन की, है ना, किसी भी आदमी की कि वो कहाँ पे खड़ा है, किस जगह पे है, उसकी जो जगह को बताते हैं उनको प्लेस वर्ड्स कहते हैं, ठीक है ना। तो आज हम उनके बारे में पढ़ेंगे कि प्लेस वर्ड्स होते क्या हैं, ठीक है, और इनका यूज कैसे होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर हमें कुछ पिक्चर्स के थ्रू दिखाया गया है। R E A D read, A L O U D aloud, A N D and, L E A R N learn, read aloud and learn. इसका मतलब क्या हुआ कि रीड अलाउड मतलब जोर से पढ़ना या ऊंचे स्वर में पढ़ना और फिर उसको उस तरीके से सीखना, ठीक है। तो यहाँ पर आपको पिक्चर्स दी गई हैं और फिर उसके आगे उनके सेंटेंसेस हैं, देखते हैं क्या है। T H E the, C L O C K clock, I S is, O N on, T H E the, T A B L E table.
The clock is on the table, ठीक है ना। अभी क्या कह रहा है, the clock is on the table. तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी कि ऑन जो है यहाँ पर, ऑन का मतलब क्या होता है, ऑन का मतलब होता है ऊपर, ठीक है ना। ऑन का मतलब है ऊपर। तो यहाँ पर ये क्या है, जो भी चीज है या जो सामान है उसकी जगह को बता रहा है कि वो कहाँ पर है। तो the clock is on the table, ठीक है ना। टेबल के क्या है, ऑन मतलब ऊपर। तो क्या कह रहा है, ये जो घड़ी है ये टेबल के ऊपर है। The clock is on the table, ठीक है बच्चों, कि जो घड़ी है वो क्या है, टेबल के ऊपर है। ऑन मतलब ऊपर, the clock मतलब घड़ी, इज माने है, ऑन माने ऊपर, the table मतलब टेबल के ऊपर है। The clock is on the table, right. उसके बाद नेक्स्ट है T H E the, C A T cat, I S is, U N D E R under, T H E the, T A B L E table. The cat is under the table, right. तो अंडर का मतलब क्या होता है, अंडर का मीन्स होता है नीचे, राइट। अंडर मीन्स नीचे। तो the cat is under the table, जैसे कि आपको यहाँ पर पिक्चर में भी दिखाई दे रहा है कि जो कैट है वो कहाँ पे है, कहाँ बैठी है, वो टेबल के नीचे है। अंडर का मीन्स नीचे। तो the cat मतलब बिल्ली, इज माने है, अंडर माने नीचे, the table मतलब टेबल के नीचे है। The cat is under the table, जो बिल्ली है वो कहाँ बैठी है, टेबल के नीचे है, राइट। उसके बाद नेक्स्ट है T H E the, T O R T O I S E, T O R tor, T O I toys, tortoise, I S is, N E A R near, T H E the, F I N I S H I N G finishing, P O I N T point, finishing point. The tortoise is near the finishing point, ठीक है ना। अब नियर का मतलब क्या होता है, नियर का मतलब होता है पास, ठीक है। नियर का मतलब पास, प प पे आकर डंडा पा, स पास, ठीक है। The tortoise is near the finishing point. अब आप यहाँ पे देख रहे हैं कि यहाँ पर एक टॉर्टोइज है, कछुआ है, ठीक है ना। और यहाँ पे वो क्या है, आपने एक, अ, स्टोरी भी सुनी है खरगोश और कछुए की, जिसमें कि वो दोनों रेस लगाते हैं, ठीक है ना। तो अब ये उसी की पिक्चर दिखा रहा है कि यहाँ पर वो रेस में जो कछुआ होता है वो क्या होता है, फर्स्ट आ जाता है ना। तो यहाँ पर वो जो जहाँ पर फिनिशिंग, जिस लाइन को हमें टच करना होता है कि हमें यहाँ तक दौड़ना है, ये उस लाइन के पास है, नियर मतलब पास, ठीक है ना। तो पिक्चर में आपको ये दिखाया हुआ है कि जो कछुआ है वो कहाँ पे है? फिनिशिंग पॉइंट, जहाँ पर हमें, जहाँ पर उसको अपनी रेस को फिनिश करना था, खत्म करना था, वो उस पॉइंट के पास है, ठीक है ना। नियर मतलब पास। The tortoise is near the finishing point, right. उसके बाद नेक्स्ट है T H E the D O G dog I S is B E H I N D behind, behind T H E the M A N man, ठीक है ना। तो द यहाँ पे आप पिक्चर में देख रहे हैं कि ये डॉग है और ये एक आदमी है। डॉग कहाँ खड़ा है? उस आदमी के पीछे, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये जो बीच में रेड कलर से दिया है बिहाइंड, बिहाइंड का मतलब होता है पीछे, ठीक है। क्या होता है बिहाइंड का मतलब? पीछे। तो the dog मतलब जो कुत्ता है, इज माने है, बिहाइंड माने पीछे, the man मतलब आदमी के, ठीक है ना। तो कुत्ता आदमी के पीछे है, ठीक है। The dog is behind the man. उसके बाद नेक्स्ट है यहाँ पे T H E the G I R L girl I S is S T A N D I N G S T A N stand D I N G ding standing I N in F R O N T front in front O F of T H E the M I double R O R mirror, ठीक है। The girl is standing in front of the mirror. अब इन फ्रंट का मतलब क्या होता है? इन फ्रंट का मतलब होता है सामने या फिर आगे, ठीक है, सामने या फिर उसके आगे। अब क्या हो गया? The girl is standing in front of the mirror. Mirror किसको बोलते हैं? मिरर बोलते हैं शीशे को। अब आपको पिक्चर में भी दिख रहा है यहाँ पे कि जो लड़की है वो शीशे के कहाँ खड़ी है? आगे खड़ी है, ठीक है ना। स्टैंडिंग मतलब खड़ा होना, इन फ्रंट मतलब आगे, ऑफ द मिरर मतलब शीशे के आगे। The girl is standing in front of the mirror, वो शीशे के आगे लड़की खड़ी है, राइट। फिर उसके बाद नेक्स्ट है T H E the F L O W E R S flowers A R E R I N in T H E the P O T pot. The flowers are in the pot, ठीक है। अब इन का मतलब क्या होता है? इन का मतलब होता है अंदर, ठीक है, इनका मतलब अंदर। The flowers are in the pot. अब आप पिक्चर में यहाँ पे देख पा रहे हैं कि जो फूल है, फूलों के बारे में बात हो रही है कि the flowers are in the pot मतलब पॉट के कहाँ है, इन मतलब अंदर, ठीक है ना। जो फूल हैं वो कहाँ है, पॉट के अंदर हैं। तो the flowers are in the pot.
ठीक है ना? The flowers मतलब फूल आर है यहाँ पे। आर क्यों आया? क्योंकि फूल जो है वो बहुत सारे हैं, इसलिए यहाँ पे ए आर ई आर आ गया। ठीक है ना? उससे पहले आप जो भी सेंटेंस देखेंगे उसमें इज़ है, क्योंकि सिर्फ़ एक चीज़ के बारे में बात हो रही है। लेकिन यहाँ पे फ्लावर्स बहुत सारे हैं, इसलिए यहाँ पे ए आर ई आर आ गया। तो the flowers are in the pot ठीक है ना? जो फूल हैं वो कहाँ है? पॉट के अंदर हैं राइट तो स्टूडेंट्स ये आपके कुछ प्लेस वर्ड हैं, ठीक है ना? जो कि आपने आज देखे कौन कौन से हैं? On under near behind in front of या फिर इन ठीक है? इनका मतलब हमें हिंदी में पता होना चाहिए कि किसका मतलब क्या होता है। जैसे कि मैंने आपको बता भी दिया ऑन का मतलब ऊपर अंडर का नीचे नियर का पास बिहाइंड का पीछे इन फ्रंट का सामने या आगे और इनका अंदर राइट तो जब आपको ये पता होगा तो आप पिक्चर्स के थ्रू बता सकते हैं कि कहाँ पर क्या यूज़ होगा राइट अब नेक्स्ट पेज पे इससे ही जुड़ी जुड़ी हुई एक एक्सरसाइज है, देखते हैं उसमें हमें क्या करना है। And now we are on page number thirty six और अब हम पेज नंबर थर्टी सिक्स पर हैं और पेज नंबर थर्टी सिक्स पर हमें प्लेस वर्ड से ही रिलेटेड एक एक्सरसाइज दी गई है। इसमें हमें क्या करना है? Look at the given pictures and tick the correct option यहाँ पे आपको पिक्चर देखनी है और जो सही ऑप्शन है उस पर आपको टिक करना है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि पिक्चर में क्या है, ये गाय है और ये उसके नीचे खड़ी हुई है, ठीक है ना। अब इसको पढ़ते हैं सेंटेंस को क्या दिया गया है। T H E the C O W cow I S is U N D E R under. Under का मतलब क्या होता है, मैंने आपको बताया था नीचे। और उसके साथ एक वर्ड और दिया गया है E N I N in in मतलब अंदर, ठीक है ना। T H E the S H E D shed the cow is under या फिर इन। इन दोनों में से जो रेड कलर से आपको वर्ड दिए गए हैं, ठीक है ना, इन दोनों में से आपको एक को टिक करना है जो सही ऑप्शन है, ठीक है ना, या तो अंडर या फिर इन। अब अंडर का मतलब होता है नीचे, ठीक है, और इन का मतलब होता है अंदर। तो अब इन दोनों में से कौन सा सही होगा उसको आपको टिक करना है। The cow is under या फिर इन the shed, right. उसके बाद नेक्स्ट है यहाँ पर the mouse is under T H E the M O U S E mouse I S is U N D E R under या फिर in T H E the B E D bed. अब आपको अंडर का मतलब भी पता है, अंडर का मतलब नीचे, इन का मतलब अंदर। अब यहाँ पे कौन सा सही होगा, वो माउस कहाँ है, बेड के नीचे है ना, तो हम किसको टिक करेंगे, अंडर को टिक करेंगे। उसी तरीके से नेक्स्ट आपको पिक्चर देखते रहना है कि कहाँ पर क्या चीज है और उसके बाद उसके सही ऑप्शन पर आपको टिक करना है। फिर नेक्स्ट है the T H E the सॉरी उससे पहले आपको एक और दिया गया है T H E the B O double T L E bottle I S is U N D E R under या फिर O N on T H E the T A B L E table. अब the bottle is under या फिर ऑन। अंडर मतलब पता है नीचे होता है और ऑन माने ऊपर होता है। तो किस पे टिक करेंगे? बॉटल कहाँ है? उसके अंडर है या फिर ऑन है? उसके नीचे है या फिर ऊपर है? ऑन मतलब ऊपर, तो फिर हम ऑन को टिक कर देंगे, राइट। उसके बाद नेक्स्ट है T H E the T R double E tree I S is U N D E R under. फिर नेक्स्ट वर्ड है B E H I N D behind T H E the H O U S E house. The tree is under और नेक्स्ट है बिहाइंड द हाउस। अब अंडर मतलब नीचे और बिहाइंड मतलब, बिहाइंड मतलब क्या होता है? बिहाइंड मतलब होता है पीछे, ठीक है। तो बिहाइंड का मतलब यहाँ पर है पीछे। अब क्या है, जो ट्री है, जो पेड़ है वो कहाँ है? हाउस के अंडर है, नीचे तो नहीं है, है ना। क्या है? बिहाइंड है, तो बिहाइंड को टिक करेंगे, उसके पीछे है ना, घर के पीछे है ट्री, तो उसके हम किसको टिक कर देंगे? बिहाइंड। फिर नेक्स्ट है यहाँ पे T H E the C A R car I S is S T A N D I N G standing B E S I D beside oblique U N D E R under. अब इन दोनों में से आपको एक वर्ड पे टिक करना है। बिसाइड का मतलब क्या होता है? बिसाइड यहाँ पर एक नया वर्ड आ गया आपके लिए। अंडर का मतलब आपको पता है नीचे, बिसाइड का मतलब होता है बगल में या फिर के पास, ठीक है ना, के पास या फिर कोई भी चीज जो होती है उसके पास, के पास, जैसे कि यहाँ पर बस के पास है ये, ठीक है ना। तो the car is standing beside, तो यहाँ पर बिसाइड सही है, ठीक है ना। बिसाइड को हम टिक करेंगे, बिसाइड the bus, जो कार है वो बस के पास खड़ी है, ठीक है ना, अंडर नहीं है। अंडर मतलब तो नीचे होता है, तो अंडर नहीं है, उसके नीचे नहीं खड़ी है ना, उसके बगल में खड़ी है या उसके पास में खड़ी है। नेक्स्ट है T H E the B A double L ball I S is I N in F R O N T front of, in front of oblique B E H I N D behind T H E the D O G dog. The ball is in front of या फिर B E H I N D behind the dog. वो कह रहा है कि द, जो बॉल है वो डॉग के सामने है, इन फ्रंट है या फिर उसके बिहाइंड मतलब पीछे है, तो क्या है, उसके आगे है, है ना, तो इन फ्रंट ऑफ आ जाएगा, तो इन फ्रंट ऑफ को हम टिक कर देंगे, राइट। तो इस तरीके से आपको ये पेज नंबर 36 पर अपनी प्लेस वर्ड की एक्सरसाइज को टिक करना है सही वर्ड को। रेड कलर के जो वर्ड्स दिए गए उनमें से दोनों में से आपको एक वर्ड को टिक करना है। मैंने सभी का मतलब आपको बता दिया है कि हिंदी में उसे क्या बोलते हैं। आप पिक्चर देखेंगे और ध्यान से उसे टिक करेंगे। राइट स्टूडेंट्स, तो आज के लिए इतना ही। I hope कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा। Thank you and good day.
I hope you enjoyed our video. Thanks for being with us.